खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP news को सब्सक्राइब कीजिए।
आग लगे हुए तीन घंटे बीत चुके हैं और हम देख रहे हैं कि अभी भी ये रेस्क्यू का काम चालू है। ये उन लोगों को रेस्क्यू लिफ्ट के जरिए नीचे उतारा जा रहा है जो लोग इस इमारत के टेरेस पर फंसे हुए थे। जब तीसरी और चौथी मंजिल पर आग लगी तो उसके बाद तमाम लोग जो है इस इमारत की नौ मंजिलों की ये इमारत है, इसके टेरेस पर अपनी जान बचाने के लिए भागे थे और वहां पर जो लोग हैं अब धीरे-धीरे करके इस रेस्क्यू लिफ्ट के जरिए उनको बाहर निकाला जा रहा है, उनको बचाने की आ, कोशिश की जा रही है। और अभी भी बताते हैं कि कई सारे लोग जो है, कम से कम 40 के आसपास के लोग अभी भी टेरेस पर मौजूद होंगे। यहाँ पर चिंता की बात यह है कि अब अभी भी लगातार जो है धुआं ऊपर की ओर जा रहा है। जब भी आग लगने के इस तरह के हादसे होते हैं तो कई लोग ऐसे हताहत होते हैं जो झुलस कर होते हैं और कई लोग जो है दम घुटने की वजह से, धुएं की वजह से भी मारे जाते हैं और धुआं लगातार जो है ऊपर की तरफ जा रहा है। वहां पर भी इस वक्त लोग फंसे हुए हैं। यहां पर आप देखेंगे कि जिस जगह पर ये इमारत है उसके ठीक नीचे की ओर यहां पर बांद्रा फायर स्टेशन है, यानी कि अगर ये आग ज्यादा फैलती तो खुद ये फायर स्टेशन भी इसकी चपेट में आ सकता था। इर्द गिर्द रिहायशी इमारतें हैं, एक अंडर कंस्ट्रक्शन टावर यहां पर है। यहां से हेलीकॉप्टर के जरिए एयरलिफ्ट किया जा सकता था इन तमाम लोगों को, लेकिन अब चूंकि सनसेट हो रहा है और ऐसे में एयरलिफ्ट की गुंजाइश जो है वो लगभग खत्म सी हो रही है, क्योंकि अंधेरे में हेलीकॉप्टर यहाँ पर फ्लाई नहीं कर सकता। बहुत सारे हैजर्ड्स हैं यहाँ पर, ऊंची इमारतें हैं, खुले तार हैं, क्रेन्स हैं और ऐसे में हेलीकॉप्टर के जरिए अब इनको एयरलिफ्ट नहीं किया जा सकता। जो लोग फंसे हुए हैं उनको इसी तरह से रेस्क्यू लिफ्ट के जरिए ही बाहर निकाला जा सकता है। अब तक किसी के घायल होने की या किसी के हताहत होने की खबर नहीं आई है, लेकिन जिस तरह से धुआं अभी भी यहां पर काबिज है, इस इमारत को काबिज किए हुए है, उसको देखते हुए जल्द से जल्द तमाम लोगों को बाहर निकाला जाना जरूरी है, क्योंकि आमतौर पर इस तरह के हादसों में कई लोगों की मौतें जो है धुएं में दम घुटने की वजह से भी होती हैं। आप देख सकते हैं कि फिर से एक बार रेस्क्यू लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रही है। जो लोग फंसे हुए हैं उस टेरेस की बालकनी के पास आके खड़े हुए हैं उनको नीचे उतारने के लिए। मुंबई के तमाम आसपास के फायर स्टेशंस के फायर इंजन्स को भी यहां पर बुला लिया गया है यहां पर राहत और बचाव का काम करने के लिए। कैमरामैन सचिन शिंदे के साथ जितेंद्र दीक्षित, ABP news, Mumbai.